इन मांगों को टालते रहे क्योंकि किसान उगी प्रात्विक्ता नहीं था और देश का किसान इंतजार ही करता रहा। अगर आज देश के सभी राजरितिक दलों के पुराने गोशना पत्र देखे जाएं तो उनके पुराने बयान सुने जाएं। पहले जो देश की कृशी ववस्ता संभाल रहे थे ऐसे माहनुभावों की चिठियां देखी जाए तो आज जो कृशी सुधार हुए है वो उनसे अलग नहीं है वो जिन चीजों का वादा करते थे वही बाते इन कृशी सुधारों में की गई है मुझे लगता है उनको पीड़ा इस बात से नहीं है कि कृशी कानूनों में सुधार क्यों हुआ उनको तकलिफ इस बात में है कि जो काम हम कहते थे लेकिन कर नहीं पाते थे वो मोधी ने कैसे किया मोधी ने क्यों किया मुहदी को इसका क्रेडिट कैसे मिल जाए मैं सभी राजनितिक दलों को हाद जोड के कहना चाहता हूँ आप सारा क्रेडिट अपने पास रख लीजिए आपके सारे पुराने गोशना पत्रों को ही मैं क्रेडिट देता हूँ मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए मुझे किसान के जीवन में आसानी चाहिए समुरुद्धी चाहिए किसानी में आधुनिक्ता चाहिए आप कुरुपा करके देश के किसानों को बरगलाना छोड दीजिए उन्हें ब्रभीत करना छोड दीजिए साथियों ये कानून लागू हुए छे साथ महने से जादा समय हो चुका है लेकिन अब अचानक ब्रह्म और जूट का जान बिछा कर अपनी राजनितिक जमीन जोतने के खेल खेले जा रहे हैं किसानों के कंधे पर बंदुग रकर बार किये जा रहे हैं आपने देखा होगा सरकार बार बार पूछ रही है मिटिंग में भी पूछ रही है पब्लिकली पूछ रही है हमारे कृशी मंत्री टीम इंटर्यू में कह रहे है मैं खुद बोल रहा हूँ कि वे आपको कानून में किस क्लोज में क्या दिक्कत है बताईए जो भी दिक्कत है वा बताईए तो इन राजनीतिक दलों के पास कोई ठोस जवाब नहीं होता और यही इन दलों की सच्चाई है साथियों जिनकी खुद की राजनीतिक जमीन खिस गई है वो किसानों की जमीन चली जाएगी किसानों की जमीन चली जाएगी का डर दिखा कर अपनी राजनीतिक जमीन खोज रहे है आज जो किसानों के नाम पर आंदोलन चलाने निकले है जब उनको सरकार चलाने का या सरकार का हिस्सा बनने का मोका मिला था उस समय इन लोगों ने क्या किया ये देश को याद रखना जरूरी है मैं आज देश स्वाश्यों के सामने देश के किसानों के सामने इन लोगों का कच्चा चिठा भी देश के लोगों के सामने मेरे किसान भाई और बहनों के सामने आज मैं खुला करना चाहता हूँ नब बताना चाहता हूँ साथियों, किसानों की बाते करने वाले लोग, आज जूठे आशु बहाने वाले लोग, कितने निर्दरी हैं, इसका बहुत बड़ा सबूत है, स्वामिन आधन कमिटी की रिपोर्ट स्वामिन आधन कमिशन की रिपोर्ट आई, लेकिन ये लोग, स्वामिन आधन कमिटी की सिफारिशों को, आठ साल तक दबा कर बैठे रहें, किसान आंदोलन करते थे, प्रदर्शन करते थे, लेकिन इन लोगों के पेट का पानी नहीं लिहला, इन लोगों ने ये सुनिशित किया, कि इनकी सरकार को किसान पर जाना खर्च न करना पड़े, इसलिए इस रिपोर्ट को दबा दो, इनके लिए किसान, देश की शान नहीं, इन्होंने अपनी राजनीती बढ़ाने के लिए किसान का समय समय पर इस्तमाल किया है, जब कि किसानों के लिए संबेदंसिल, किसानों के लिए समर्पित, हमारी सरकार किसानों को अन्रदाता मानती है, हमने फाइलों के धेर में फैंक दी गई, स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट बहार निकाला, और इसकी सिफारे से लागों की, किसानों को लागत का डेड़ गुना MSP हमने दिया, साथियों, हमारे देश में किसानों के साथ, दोखा गड़ी का एक बहुत ही बड़ा उदारन है, कॉंग्रेस सरकारों के द्वारा की गई कर्ज माफी, जब दो साल पहले मद्ध प्रदेश में चुनाव होने वाले थे, तो कर्ज माफी का वाइदा किया गया था, कहा गया था, कि सरकार बनने के दस दिन के भीतर, सारे किसानों का कर्ज माफ कर दिया जाएगा, कितने किसानों का कर्ज माफ हुआ, सरकार बनने के बाद क्या-क्या बहाने बताए गए ये मज़्द प्रदेश के किसान मुझसे भी जादा अच्छी तरह जानते हैं राजस्तान के लाखों किसान भी आज तक कर्ज माफी का इंतजार कर रहे हैं किसानों को इतना बड़ा दोखा देने वालों को जब मैं किसान हित की बात करते देखता हूँ तो मुड़े बड़ा अस्षेर होता है ये कैसे लोग है क्या राजनिती इस हद तक जाती है क्या कोई इस हद तक छल कपड कैसे कर सकता है और वो भी भोले भाले किसानों के नाम पर किसानों को और कितना दोखा देंगे ये लोग साथियों हर चुनाव से पहले ये लोग कर्ज माफी की बात करते हैं और कर्ज माफी कितनी होती है सारे किसान इससे कवर होते हैं क्या जो छोटा किसान कभी बैंक का दरवाजा नहीं देखा है जिसने कभी कर्ज नहीं लिया उसके बारे में क्या कभी एक बार भी सोचा है इन लोगों ने और नया पुराना हर अनुभव ये बताता है कि जितनी ये गोशना करते हैं उतनी कर्ज माफी कभी नहीं करते जितने पैसे ये बेजने की बात कर रहते हैं उतने पैसे किसानों तक कभी पहुँचते ही नहीं है किसान सोचता था कि अब तो पूरा कर्ज माफ होगा और बडले में उसे मिलता था बैंकों का नोटीस और गिरपतरी का वारंट और इस कर्ज माफी का सबसे बड़ा लाप किसे मिलता था इन लोगों के करीबियों को ना ते रिष्टेदारों को अगर मेरे मिडिया के मित्र अगर थोड़ा खंगा लेंगे तो यह सब आठ दस साल पहले की रिपोर्ट में उन्हें पूरी तड़ा कच्चा चिठा मिल जाएगा यही उनका चरीत्र रहा है किसानों की राजनीती का दम भरने वालों ने कभी इसके लिए आंदोलन नहीं किया प्रदर्शन नहीं किया कुछ बड़े किसानों का कर्च दस साल में एक बार माफ हो गया इनकी राजनीतिक रोटी सिख गई काम पूरा हो गया फिर गरीव किसान को कौन पुस्ता है